हेलो फ्रेंड, आज मैं आपके साथ princess cut kurti की कटिंग और स्टिचिंग की ट्यूटोरियल शेयर करूंगी। इसके लिए मैंने दो मीटर जॉर्जेट का फैब्रिक लिया है और इसके भीतर जो लाइनिंग का फैब्रिक मैं यूज़ करूंगी वो भी दो मीटर का है और इसका टॉप पार्ट की मार्किंग मैं पेपर में करूंगी। तो अब ये दोनों फैब्रिक को साइड पे रखेंगे और इसका मेज़रमेंट साइड पे दिया हुआ है। इसका लेंथ मैं लूँगी सिक्सटीन इंच और इसमें एक इंच मार्जिन मैं ऐड कर लूँगी। और यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेना है। बैक नेक मेरा डीप है, इसलिए मैं शोल्डर इसका रखूँगी 6.5 इंच। अगर आप बैक नेक डीप नहीं करेंगे तो आप अपना जितना शोल्डर है उतना आप लीजिएगा। आर्म होल में लूँगी सेवन इंच। इधर से भी 6.5 इंच पे मार्क करके ये दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर लेना है और यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेना है। यहाँ से 1.25 इंच ऊपर पे एक मार्क करना है और इस लाइन का सेंटर निकालना है। अब इस तरह से बैक आर्म होल ड्रॉ कर लेना है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट 10.25 इंच और यहाँ पे मैं 0.25 इंच डार्ट दूंगी, इसलिए मैं यहाँ पे मार्क कर रही हूँ और डेढ़ इंच मार्जिन। और फ्रंट आर्म होल में one point seven five inch पे मार्क करना है और सेंटर से आधा इंच भीतर पे मार्क करके इस तरह से फ्रंट आर्म होल ड्रॉ कर लेना है। अब इधर से फुल बस्ट को फोर से डिवाइड करना है और उसमें point seven five inch margin add करना है। तो इस हिसाब से मेरा आ रहा है 11.5 इंच और इधर से फुल बस्ट को टेन से डिवाइड करना है, जितना आएगा वो इस तरफ से मार्क करना है। तो इस हिसाब से मेरा आ रहा है 4.3 इंच। तो ये है इसका टक्स पॉइंट और सभी साइज़ के लिए आप नीचे से थ्री इंच पे ही मार्क कीजिएगा। अब ये दोनों पॉइंट जॉइन कर लेना है। डार्ट में थ्री इंच का लूँगी, इससे kurti का फिटिंग बहुत अच्छा आएगा। और डेढ़ इंच ऊपर में एक मार्क करना है और इस तरह से एक लाइन ड्रॉ करना है और नीचे के तरफ का प्रिंसेस कट का शेप ड्रॉ कर लेना है इस तरह से। और वेस्ट का फोर्थ पार्ट 9.5 इंच और ये जो थ्री इंच का डार्ट मैंने मार्किंग किया है इसके लिए थ्री इंच एक्स्ट्रा यहाँ पे मार्क करना है और डेढ़ इंच मार्जिन। अब ये दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर लेना है।
सॉरी, यहाँ पे मेरा रिकॉर्डिंग सही से नहीं आया तो मैं बोल दे रही हूँ ये आप किस तरह से मेज़रमेंट कीजिएगा। तो इस तरफ आप पहले मेज़रमेंट करके देखिएगा ये कितना है। तो ये आ रहा है मेरा सिक्स इंच। तो ये जितना आएगा तो इस तरफ भी आप सिक्स इंच जहाँ पे आएगा वहाँ पे ये मार्क कर लीजिएगा और इस तरह से एक तिरछे पे यहाँ पे इस लाइन को मिला लीजिएगा और इस तरफ आधा इंच ऊपर मार्क करके इस तरह से तिरछी लाइन ड्रॉ कर लीजिएगा। और ये जो पॉइंट टू फाइव इंच का मैंने डार्ट की मार्किंग किया था तो इस तरह से प्रिंसेस कट का शेप ड्रॉ कर लेना है। अब फिर बैक आर्म से लेके इसको कट कर लेना है इस तरह से। तो मैं आपको कटिंग करके दिखा रही हूँ तो ये किस तरह से इसको कट करना है। पहले बैक आर्म से इसको कट करना है, इस तरह से करके बैक आर्म से कट करना है। और मैंने फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों का मेज़रमेंट मार्किंग एक ही साथ किया है, तो इसलिए इसको कट करने के बाद पेपर को खोल के इसको सेंटर से अलग कर लेना है। अलग करने के बाद अब फ्रंट पार्ट को कट कर लेना है। तो पहले फ्रंट आर्म होल को कट करके कट कर लेना है और फिर ये दोनों पार्ट को फ्रंट पार्ट के अलग कर लेना है। और ये जो ऊपर के तरफ जो डार्ट की मार्किंग मैंने किया है ये डार्ट को भी कट कर लेना है। और नीचे का भी ये डार्ट को कट करके अलग कर लेना है। इस तरह से फ्रंट के दोनों पार्ट को अलग कर लेना है। तो ये प्रिंसेस कट के ये दोनों पार्ट है। अब बैक पार्ट को लेना है और इसमें थोड़ा सा चेंज करना है। चेस्ट को फोर से डिवाइड करना है। तो चेस्ट को फोर से डिवाइड करने से आएगा ten point two five inch और डेढ़ इंच मार्जिन। वेस्ट का फोर्थ पार्ट nine point five inch और बैक पार्ट में एक इंच डार्ट के लिए लेना पड़ता है और डेढ़ इंच मार्जिन। अब ये लाइन पॉइंट को ज्वाइन कर लेना है और ये जो एक्स्ट्रा है इसको कट कर लेना है। अब डार्ट के लिए इसका सेंटर निकालना है और यहाँ पे मार्क करके सिक्स इंच ऊपर पे मार्क करना है और दोनों तरफ आधा आधा इंच मार्क करके डार्ट की मार्किंग कर लेना है।
तो ये है बैक पार्ट। अब इसको लाइनिंग के ऊपर पहले रखना है। तो लाइनिंग को फैब्रिक को पहले खोल लेना है और इसको डबल फोल्ड करके रखना है इस तरह से। और इसके ऊपर बैक पार्ट को रखना है और ये जैसा है वैसा ही इसको मार्क कर लेना है। यहाँ पे कोई मार्जिन नहीं लेना है और इसको कट कर लेना है। तो मैंने इसका कटिंग कर लिया है और यहाँ पे डाट की जगह पे एक कट दिया है और ये दोनों यहाँ पे भी एक कट लगाया है, ये दोनों साइड पे भी कट लगा के रखा है। अब कपड़े को फिर से सही से सेट करके रखना है और फोल्डेड पार्ट में ये फ्रंट पार्ट के एक नंबर पार्ट को रखना है, सही से सेट करके रखना है और थोड़ा सा गैप दे के दूसरे पार्ट को भी रखना है। और पहले ये जैसा है उसको मार्क कर लेना है और जहाँ पे प्रिंसेस कट जॉइंट होगा वहाँ पे आधा इंच का मार्जिन लेना है। तो यहाँ पे प्रिंसेस कट जॉइंट होगा तो यहाँ पे आधा इंच मार्जिन इस तरफ लेना है। दो नंबर पार्ट में भी ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ कोई मार्जिन नहीं लेना है। यहाँ पे जॉइंट के लिए आधा इंच का मार्जिन लेना है और इस तरह से इसको कट कर लेना है। तो मैंने इसका कटिंग कर लिए है। तो इस तरफ आधा इंच का मार्जिन है और इस तरफ भी आधा इंच का मार्जिन है। अब इसी तरह से मेन फैब्रिक के ऊपर इसको रख के कट कर लेना है। अब बचा जो लाइनिंग का फैब्रिक है इसको मैंने इस तरह से फोल्ड फोल्ड करके करके लिया है और इसको सेट करके रखना है। पहले मैं इसके ऊपर वेस्ट की मार्किंग करूँगी। तो वेस्ट का फोर्थ पार्ट है साढ़े नौ इंच और डेढ़ इंच मार्जिन। तो मैं इलेवन इंच पे यहाँ पे मार्क कर लूँगी। टोटल लाइनिंग का लेंथ है फोर्टी सेवन इंच और इसमें मैं टॉप पार्ट का सिक्सटीन इंच माइनस कर लूँगी तो ये आएगा थर्टी वन इंच और इसमें मैं एक इंच मार्जिन का प्लस कर लूँगी तो ये टोटल आएगा थर्टी टू इंच। तो यहाँ से टेप को पकड़ के थर्टी टू इंच पे मार्क कर लेना है और यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेना है।
इसका चौड़ाई आ रहा है थर्टीन इंच। अब वेस्ट से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक इसको जॉइन कर लेना है। इस तरह से तिरछे में इसको जॉइन कर लेना है। अब इसको कट कर लेना है। तो मैंने इसका कटिंग कर लिया है। अब इसको मेन फैब्रिक के ऊपर रख के इसको कट कर लेना है। तो मैंने मेन फैब्रिक के ऊपर रख के इसको कट कर लिया है। यह है बैक पार्ट और ये फ्रंट पार्ट के ये दो हिस्से हैं। अब ये सभी पार्ट के पार्ट को जॉइन कर लेना है। लाइनिंग के साथ मेन फैब्रिक को जॉइन कर लेना है। और ये स्कर्ट पार्ट को भी मैंने कट कर लिया है। और मेन फैब्रिक को लाइनिंग के फैब्रिक से एक इंच ज़्यादा बढ़ा के कट कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने हिप की मार्किंग नहीं किया था, तो इसको सही से सेट करके रखना है। सेवन इंच नीचे एक मार्क करना है वेस्ट से और हिप का फोर्थ पार्ट इलेवन इंच और एक इंच फोल्डिंग के लिए। तो यहाँ से स्लिट की फोल्डिंग देना है, तो यहाँ पे छोटा सा कट लगा लेना है। तो यहाँ से फोल्ड स्लिट की फोल्डिंग स्टार्ट होगा। स्लीव्स के लिए कपड़े को मैंने फोर फोल्ड करके रखा है। जितना आपका चेस्ट है उसको फोर से डिवाइड करने से जितना आएगा उतना ही कपड़े के चौड़ाई लेना है। और इसका लेंथ मैंने लिया है सेवन एंड हाफ इंच और साढ़े तीन इंच नीचे मार्क करना है। आर्म राउंड का आधा तो मैं ले रही हूँ nine point seven five inch और डेढ़ इंच मार्जिन। अब इस तरह से बैक आर्म होल ड्रॉ कर लेना है और इसके नीचे से फ्रंट आर्म होल को ड्रॉ कर लेना है। अब नीचे की तरफ एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेना है और स्लीव्स राउंड का आधा तो मैं ले रही हूँ सेवन इंच और डेढ़ इंच मार्जिन। अब ये दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर लेना है। अब इसको बैक आर्म से इसको कट कर लेना है। तो मैंने इसका कटिंग कर लिया है और इसके सामने के दो पल्ले को लेना है, फैब्रिक के पीस को लेना है और फ्रंट आर्म होल की गहराई दे देना है। तो इस तरह से फ्रंट आर्म होल कट कर लेना है और इसके सेंटर पे एक छोटा सा कट दे देना है। तो स्लीव्स की कटिंग हो गई है। अब मैंने मेन फैब्रिक के साथ लाइनिंग के फैब्रिक के बैक पार्ट को ज्वाइन कर लिए हैं और फ्रंट पार्ट के फ्रंट पार्ट को भी लाइनिंग के फैब्रिक के साथ ज्वाइन कर ली है। अब ये प्रिंसेस कट को ज्वाइन करना है। तो इस तरह से इसको सेट करके रखना है और इसके ऊपर इसको इस तरह से रख के ऊपर से इस तरह से इसको ज्वाइन कर लेना है। अगर आपका कटिंग सही से होगा तो ये एकदम परफेक्ट तरीके से इसका जॉइंट होगा। इस तरह से ये प्रिंसेस कट के दोनों पार्ट को जॉइंट कर लेना है।
तो मैंने प्रिंसेस कट के ये दोनों पार्ट को ज्वाइन कर लिया है, ये और ये दोनों बहुत ही अच्छे से बराबर से ये ज्वाइंट हुआ है। इसका नेक मैंने पेपर पेस्टिंग पे ऊपर कट करके फैब्रिक के ऊपर जॉइंट कर लिया है। इसके नेक की चौड़ाई मैंने रखा है साढ़े सात इंच और इसका लेंथ मैंने लिया है साढ़े छः इंच और इसको इस तरह से जॉइन कर लिया है। इसको फैब्रिक के सेंटर पे इसको रखना है और पेपर पेस्टिंग बराबर silai कर लेना है और छोटा सा कट दे के इसको पलट के इसको फिनिश कर लेना है। और बैक पार्ट का नेक भी मैंने पेपर पेस्टिंग में करके इसको फैब्रिक के ऊपर चिपका लिए है। इसका भी चौड़ाई मैंने साढ़े सात इंच लिया है और लेंथ लिया है साढ़े नौ इंच। इसको भी silai करके कट करके पीछे की तरफ पलट के इसको फिनिश कर लेना है बैक नेक को भी। इस तरह से मैंने फ्रंट नेक को रेडी कर लिया है और इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा लिया है और बैक नेक को भी मैंने इसी तरह से ही फिनिश कर लिया है और इसके पीछे बैक पार्ट के पीछे में डार्ट भी silai कर लिया है। अब नेक के ऊपर मैं ये गोल्डन कलर का लेस और ये गोटा पत्ती का लेस, ये दोनों को एक के ऊपर एक को इस तरह से रख के इसके ऊपर silai करूँगी और इस तरह से नेक के ऊपर डिज़ाइन करूँगी। तो ये गोटा पत्ती का लेस के ऊपर ये सिल्वर गोल्डन कलर का लेस को इसके ऊपर रखना है और इसको सही से सेट करके रख के पहले इसके एक साइड पे silai लगा लेना है। एक के ऊपर एक को इस तरह से सेट करके रखना है और सिल लेना है। इस तरह से एकदम नेक के बराबर इसको रखना है और इसको silai कर लेना है। एक साइड पे silai लगाने के बाद दूसरे साइड में भी silai लगाना है और अभी ये जो एक्स्ट्रा लेस है इसको कट कर लेना है और दूसरे साइड में भी इसको silai लगा लेना है। इस तरह से नेक में लेस को अटैच कर लेना है। फ्रंट पार्ट में मैंने लेस को जिस तरह से अटैच किया है, बैक पार्ट में भी मैं इसी तरह से लेस को अटैच कर लूँगी। तो फ्रंट पार्ट की तरह मैंने बैक पार्ट में भी ये लेस को अटैच कर लिया है। स्लीव्स के बॉटम को पहले डबल फोल्ड कर लेना है और फिर इसके ऊपर इसी तरह से लेस को अटैच कर लेना है। तो मैंने इसी तरह से दोनों स्लीव्स के ऊपर लेस को अटैच कर लिए है।
अब फ्रंट पार्ट के ऊपर बैक पार्ट को रखना है, दोनों के सीधे साइड अंदर की तरफ रख के शोल्डर को ज्वाइन कर लेना है आधा इंच का मार्जिन देके। तो मैंने शोल्डर को ज्वाइन कर लिया है। अब स्लीव्स को ज्वाइन कर लेना है। तो स्लीव्स को इस तरह से रखना है और सेंटर को सेंटर से मिला के रख के स्लीव्स को ज्वाइन कर लेना है। इस तरह से स्लीव्स को ज्वाइन कर लेना है। तो मैंने स्लीव्स को ज्वाइन कर लिया है। और स्कर्ट पार्ट में मैंने मेन फैब्रिक के साथ लाइनिंग के फैब्रिक को ज्वाइन कर लिया है। पहले लाइनिंग के फैब्रिक को इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है और फिर पूरे पूरे लाइनिंग के फैब्रिक के साथ मेन फैब्रिक को ज्वाइन कर लेना है। अब स्कर्ट पार्ट के ऊपर में टॉप पार्ट को इस तरह से रखना है, इस तरह से रखना है, दोनों की सीधे साइड अंदर के तरफ रख के इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है। आधा इंच का मार्जिन देके इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है। इस तरह से दोनों पार्ट को ज्वाइन कर लेना है। तो मैंने इस तरह से टॉप पार्ट के साथ स्कर्ट पार्ट को ज्वाइन कर लिए हैं। अब इसको पीछे की तरफ पलट लेना है और फिटिंग की मार्किंग कर लेना है। तो इस तरह से स्लीव्स के ऊपर से लेके हिप तक इसके फिटिंग की मार्किंग कर लेना है। इस तरह से पूरे हिप तक जहाँ पे कट दिया हुआ है वहाँ तक इसको मार्किंग करके यहाँ तक इसको सिलाई कर लेना है। यहाँ से सिलाई स्टार्ट करना है और हिप तक सिलाई करके यहाँ पे लॉक कर लेना है और फिर यहाँ पे स्लिट करना है। इस तरह से इसको डबल फोल्ड कर लेना है, करके इस तरह से स्लिट बना लेना है। और बॉटम में भी मेन फैब्रिक को इस तरह से डबल फोल्ड करके इसको फिनिश कर लेना है। तो फ्रेंड्स, ये है इसका फाइनल लुक। फ्रेंड्स, आपको अगर मेरा ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और इसका दोनों साइड का स्लिट मैंने बना लिया है और प्रिंसेस कट भी बहुत सुंदर आया है। आप एक बार इस तरह से आपका kurti बना के देखिएगा, ये बहुत सुंदर पहनने में इसका फिटिंग बहुत सुंदर आएगा। तो यह है इसका फ्रंट नेक का डिज़ाइन और बैक नेक का डिज़ाइन। Thank you.